खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जनतन्तर टीवी एंड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट कोरोना वारिस के बढ़ते प्रसार को रोकने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश में 21 दिनों को लॉकडाउन था उसे लागू किया आलाकि कुछ रिपोर्ट्स में ये भी कहा जा रहा था कि लॉकडाउन की जो समय सीमा है वो बढ़ सकती है जिस पर क्याबिनेट सचेव राजीव गोभा का कहना है कि 21 दिनों की लॉकडाउन अवदी को बढ़ाने की सरकार की कोई योचना नहीं है तो देश में आगे लॉकडाउन नहीं बढ़ेगा ये सरकार की तरफ से साफ कर दिया गया है साथी इसको लेकर आ रही रिपोर्ट्स पर भी हैरानी जताई गई है आज क्याबिनेट सचेव राजीव गोभा ने ये कहा कि मैं इस तरह की रिपोर्ट्स को पढ़ कर हैरान हूँ लॉकडाउन को बढ़ाने की कोई योचना भी फलाल नहीं है सरकार की जानकारी देरें कि प्रधानमंत्री मोदी ने 24 मार्च को लॉकडाउन की घोशना की थी लॉकडाउन 14 एप्रिल को खत्म होगा सरकार ने सभी राज्यों और केंदर शासत प्रदेशों से प्रवासी मजदूरों के भारी पलायन को देखते हुए लॉकडाउन को सक्ती से लागू करने के निदेश भी दिये थे अलगातार हम आपको ये खबर बता रहे हैं और अब सक्ती से लॉकडाउन का पालन किया जाए वरना सक्त कदम प्रशासन की तरफ से उठाए जाएंगे लेकिन जिस तरह से अफवाएं उड रही थी कि लॉकडाउन की जो समय सीमा है उसे बढ़ाया जा सकता है अब सरकार ने ये साफ कर दिया है कि लॉकडाउन फिलहाल आगे बढ़ाने की कोई योजना सरकार की नहीं है